साइबान कददान, बालों की प्रत्यों किता में आप रस्पाँ आते हैं बस एक लड़की और चाहिए हमें केवर प्रत्रों किता की लिए जो भी प्रत्यों की इक चुक है वो सामने आई लाइज जीड है साइबान, मिल गई हमारा की आईए हमें से उल्य चैके इसा वरत्या और कारहण हाईए जो आई इसे साइबान आए आपने बालों को चुस दिर्स करके आईए मेल में से भी ठीन'! क्या आ को आहाए मिल terrified आपने में प्रत्तुलिझे का पंशितने एक वाज़ियों गलेके ऐचा ज़ए कैसे हेर स्पा अरे घर पे कर लेते हैं ना देख सामाना रेमिडी मैं बता देती हूँ एक लाख लाइट तू ले ले ना आँ बताती हूँ हेर स्पा का पहला एस्टाप ओयल प्रिपेशन अपनी हेर लेंद के अफोर्डिंग मैंने तीन से चार चमज कोकोनेट ओयल को गरम कर लिया और ओलिव ओयल है तो सही है नहीं है तो रेगुलर ओयल यूज करो पर जादा गरम मत कर लेना इतना गरम करना कि आप उसे इजिली टच कर सको बस ओयल को रूट से लेके टिप सक अच्छे से अपलाई करके मसाज करो ये मसाज पांच मिनट तक करनी है अब इससे होगा क्या होगा ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज जिससे है ग्रोथ को बूस्ट अप मिलेगा सेकिंड स्टेप इस स्टीमर अरे मशीन नहीं अपनी स्टीमर का देश सी जुगार है ये मैंने लिया है DIY टोवल अब इस टोवल को हलका गुनगुने पानी से भिगो या पर आप तो नोमल पानी से भिगो रही हो बैया गरमी इतनी फढ़ रही है तंकी से सीधा गरम पानी आ रहा है अब इसे हलका ही चोड़ने के बाद अपने बालों पे कवर करते वे ऐसे लगा लो और ये टोवल आया कहा से जानने के लिए देखे कल शुति अरजनान का वीडियो ओ पाजी अब पान्स से छे मिनट करेंगें वेट लग रही हूना मैं सर्दान जी की तरह तो जल्ली से पंजाबी सांग लगा दो ये बाला नहीं ये बाई भागडा भागडा लगाओ ये टोवल की हीट ना हमारी हेर श्राप को ओपन कर देगी और अब जाके ओल जाएगा हेर श्राप के अंदर बाल ओली हो गए तो श्राप करना ही पड़ेगा अब जैसे अपने श्राप कंडिशनर लगाते हो ना वैसे लगा के हैर वाश कर लो हाँ तो हैर वाश हमने कर लिया आप अपनी बाल को थोड़ा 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 पैट ड्राइ कर लेते जादा नहीं सुखाना है और यहां पर हुए कुछ गड़ गड़ हैर स्पामेनी यहां पर यहां कॉमेंट चरके बताओ ढूंडो ढूंडो इसके बाद हमें लगाना है अबगू हेर बाद क्या लगाना है बेवपू पतायत हुथा कि दही और शहद लगाना है एक काम धंग से नहीं होता हां वही तो कह ली थी मैं कि थाई का मास्क लाणा है दही का मास्क अपनी हेलेंट के अकॉर्डिंग मैंने थीन सो ग्राम कड़ ली मिलाया उसमें चार चमज हानी और मिलाने के बाद पैख हो गया रेडी खाना ने खा रही हूँ मास्क अगर कपड़ों में गिर गया ना तो मम्मी नी छोड़ेगी इसलिए इससे कवर कर रही हूँ और ये टावल खुलकर गिरना जा इसलिए से रबबेंट से सक्यार कर ली और बस इनी हलके गिले बालों में लगा लो आप मास्क धही जितना सिल्की है, उतना ही सिल्की है हमारे बालों को भी बनाता है क्योंकि इसमें विचमिन धी होता है और डेंडरफ के लिए तो राम बान है हनी, हनी में तो एंटी ऑक्सिदेंट प्रॉपर्टीज होती है जो हमें ब्रेकिज की प्रॉबंस बचाती है और दोनों मिलकर हमारे बालों को बनाता है स्मूथ, शाइनी और स्ट्रॉंग रूट से लेके टिप तक लगाने के बाद आप अपनी फिंगर टिप से हलका हलका मसाच कर ले जादा तेज़की करोगे तो बाल टूट भी सकते है और बस अपने बालों को लपेट के क्लेचर से सिक्योर करो और मास लगाने के बाद मैं लगाँगी शावर कैप चुचाप सा पनी लगा? लाओ देदू, वही देदू गलाबी रंकी तो कहने का मतलब यह था कि अगर आपके पास शावर कैप नहीं है ना तो अब यह वेजटेबल पॉलिथिन का भी यूज कर सकते हो और अब बस पंदरा या फिर बीस मिनिट तक इंतजार करो पंदरा मिनिट हो गए है अब हमने शावर कैप उर्फ वेजटेबल पॉलिथिन को हटा लेते हैं अब जब मैं शावर कंडिशनर करूंगे ना तो आप ब्यूटी शॉट देखना मिलते हैं कॉंपिटिशन में और यह हैस पास से बालो की प्राव्लम को सॉल्ब ही करेगा डेंड रॉप, इची स्केल और जितनी भी प्राव्लम्स है ना आपको उनको भी सॉल्ब कर देगा तो महीने में एक से दो बार इसे ट्राई जरू करना और जब भी उस करो, फ्रेश उस करो और आगे कंपिशन से यार फूच मत पूरे कंपिटिशन दे ना बस मेरे बाल ही छाय रहते और लड़के अंको लड़को ने तो इतनी सीटिया बचाहिए ना कि मैं क्या बता हूँ विससे मैं किया सोच की थी कि मैं भी मास प्राई कर लगी हूँ अंको शर्मा तुम्हारे बस की बात नहीं है तुम अच्छे रेमेटी बताते जाओ मैं करती जाओंगी जैसे आच्छी करते हैं वीडियो को लाइक करते हैं लाइक करते हैं इसे घर करते हैं पताम होगा बता है इस तोफरा कहा हूँ यह पांग।